खबर समय जगत में आपका स्वागत हैं मैं हर्षता जोहरी आई नज़र डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खुरों पर लांजी जनपत अंतगत ग्राम कुमहारी में 11 सदस्यों वाला परिवार छोटी सी जगह में कच्चे मकान तले आर्थिक तंगी के बोज के साथ जीने के लिए मजबूर है इस परिवार के कच्चे मकान पर कबेलू नहीं है जोपडी नुमा इस छोटे से घर के एक कमरे में सभ सदस से गुजारा करते हैं इसके बावजूद भी इस और गाउं के सरपंच और अन्य जिम्मेदारों द्वारा प्रात्मिक तौर परेने प्रधान मंत्री आवास योजना कलाब नहीं मिल पा रहा है और सूची क्रम के अनुसार ही आवास योजना कलाब देने की बात कही जा कर रही है कि अधिया समस्या है कि यह सरमकांटा समस्या है इसने फाम भरते हैं सब्सक्राण मंत्री आवास योजना की जो लिस्टे उसमें आपका नाम नहीं आया है कि अभी तक मचांटा तक आपके जो पहले वाले हैं या बाद वाले उन लोग का मकाण ही होगे आप लोगं को नहीं मिला कैसा कुछ क्या बोल रहे सारपच आप ने इस बारें बात के थे आप गए पी उन्हीं को में लाएं से बन रहा है बूर्णा पर आप पर यूंद BL yagg Q9 कितने बच्चे आपके 8 बच्चे आठब बच्चे इसः पाँच्व लड़कि यह तेन लड़कि ऑक書 25 यह नहीं पढ़ाई करें एक नगस्वी पढ़ लिया इसके लिए। क्या करते हैं अप्रश्ट कहां पर बैंगलोर में जाते हो मतलब फिर गर में पैसे भी वेजना पड़ता है वापे खुद के इसे खाना पीना वगरा सब अपना रहता है आपने वी वास्तिक्ता देखिए कि क्या इस्थिती है आर्थिक हाला तो सुझ गुजरता हुआ है परिवार जो है पासाथ बच्चों का फिता है एक बुड़ी माता जी है जो बैटी है छोटे छोटे दो तिन कमरे है नीचे के जो देखे आप कैसी नमी है यह सब सारी जानका कराई जहां तक के विधान सभा उपाध्यक जी के सामने भी रखी गई है लेकिन अभी तक इन चीजों का कोई भी समाधान नहीं है बीच में मुझे जानकारी मिली कि बीच में इनके हां जो है ना इनके मकान के बीच में जो है साप निकल आया तो यह ऐसे हालात है आसपास पीछे खेथ है आपने नजर दोड़ाया होगा पीछे तो मेरा मेरी मांग तो इस स्थिति में रहने वाले जो परिवार गरी परिवार रहे है जो बड़े मुस्पिल से अपना गुजर बसर करते है जीवन यापन करते अपने बच्चों को पढ़ाते है आज स्थिति यह है क अपनों बच्चे को पढ़ानी पा रहे है जब भरपेट भोजन ही नहीं मिल पा रहा है तो पढ़ा ही कहां से होगी तमान सर्पन साहब को इनकी प्रात्मिक्ता देनी होगी कि मकान बनाने के लिए पहली प्रात्मिक्ता देना चीए जो भी इनकी जो भी समस्या है उनको पह इसके मिटिंग लखवाले नातर तुरंत में, इनने बहुत प्रयास किये हैं, पंचायत में भी आविदन किये हैं, जन सुनवाई में भी गये हैं, कहीं बीनकी मान की पुरती निकट रहे हैं, और इनके घर में आये जुन बरसाथ के दिन में फीचेर रहता है, अंदर में सोनी पाती लोग साफ निकलता है बहुत सारी समस्या संपड़ सरपच को पंचायद के सामने हैं राद दिन आ जा रहे हैं देख रहे हैं उसके बाजुद में भी कौई काम ने कर रहे हैं आपने देखा अभी पंचायद भौन के ठीक सामने एक परिवार रोटी कपला मकान के लिए तरस रहा है और हम उस देश की बात कर रहे हैं जहांपर रोटी कपला मकान अती आउस्यक है इसके बाजुद यहां पंचायद भौन के सामने एक परिवार मकान और रोटी के लिए तरस्ता हुआ नजर आ रहा है जो कि ठोटा सा कमरा में रहे रहे हैं इसके बाजुद पंचायद कोई ध्यान में देपा रही है ना कि सरकार कि यहां कि जो है चम्रुलाल टेकाम वाला जो परिवार है उनके बहुत दिक्कत है मकान वकान की तो वह चाहते हैं कि उनका जो लिस्ट के इसाब से नाम नहीं करके उनको प्राइवरेटिव बैसिस पर उनकी पशिती को दिख करके काम किया जाए उनके लिए घर बनवाज देजे परदान मंत्रिया वास योजना से तो उसके लिए आपका क्या कहना है थीक है मैं उनको जनपस मिला के मिला दिए और प्रयास कर दिए क्लिए प्रयास करें खबर समय जगत के लिए लांजी कुमहारी से ब्यूरो रिपो पर समय जगत एक संदेश पूरा देश एक आगास सच दिखाने का हम है आपकी आवाद